नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं NATIONAL DASTAK. मैं इस समय NATIONAL DASTAK के फेसबुक पेज पर लाइव हूं और कुछ मुद्दे हैं मेरे साथ। नीरव MODI लंदन में दिखने लगे हैं और उन्होंने विजय माल्या से मुलाकात की है। हमारे देश के प्रधानमंत्री चुनावी रैलियां में कह रहे हैं कि जो सबूत मांगेगा वो पाकिस्तानी है, हिंदुस्तानी नहीं है। राजनाथ सिंह कह रहे हैं कि 3 स्ट्राइक की हैं, 2 के सबूत दूंगा, 1 नहीं दूंगा। और यूपी में जो यूपी, बिहार और झारखंड के लोग जो है वो डिमांड कर रहे हैं कि जो MAYAWAYI हैं, अखिलेश हैं और तेजस्वी हैं, वो सवर्णों को टिकट ना दें। तो इस पर आप लोग की क्या राय है जरूर जानेंगे। आवाज़ आप लोग को साफ आ रही है वो ज़रूर बताइए। और क्या बहुजन समाज के लोग MODI जी के झांसे में आने वाले हैं और क्या सेना पर कोई सवाल नहीं उठा रहा है? लेकिन सवाल ये है कि जिस तरह से MODI जी कहते हैं कि मजबूत हाथों में देश है, तो राफेल की कल फाइल चोरी हो जाती है, फिर कोर्ट में कहते हैं कि नहीं फाइल वापस आ गई है, एफिडेविट गलत दे देते हैं, कहते हैं टाइपो एरर है। जिस तरह से संगठन, तमाम संवैधानिक संगठनों को गुलाम बना रखा है, चाहे वो सीबीआई हो, सीएजी हो, या तो सब इनके लिए बैटिंग कर रहे हैं या डर से हैं। तो क्या देश में डेमोक्रेसी नहीं बची है, संविधान नहीं बचा और जो सरकार चल रही है वो अनडेमोक्रेटिक तरीके से है? और क्या सही में संविधान को लगभग ख़त्म कर दिया गया है? और क्या अपने नेताओं से सवाल पूछना राष्ट्रद्रोह हो गया है? तो खैर, तो फिर लोकतंत्र है कहाँ? तो इसी सब मुद्दों पर बात करेंगे, आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। और कितना आप लोग मजबूत प्रधानमंत्री मानते हैं? और लोग कह रहे हैं कि स्ट्राइक के बाद बहुत फायदा हुआ है MODI जी को, और SC ST OBC के लोग आरक्षण जो उनका खत्म हुआ है वो भूल गए हैं, मुसलमान की पिटाई हुई है वो भूल गए हैं। इतना मुझे पता है कि सवर्ण जो हैं वो उनके साथ हैं, बने हुए हैं। तो ये जरूर बताएं आपकी आवाज़ क्लियर है कि नहीं, तस्वीरें क्लियर है कि नहीं, वो बताएं। और क्या ये देश के प्रधानमंत्री से सवाल पूछना देशद्रोह है, इस पर हम लोग आज बात कर रहे हैं। और आखिर में एक सवाल ये भी लेंगे कि क्या सवर्णों को टिकट देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, इस पर आप लोग की क्या राय है। तो हम आप लोगों से कमेंट के लिए हम रास्ता खोल रहे हैं, प्लस आप हमारे साथ लाइव जुड़ सकते हैं, उसके लिए हमने ये ओपन कर दिया। एक बात और आप लोगों से गुजारिश है कि जो लोग भी ऐसे मोबाइल करें और उसको वर्टिकल लाएं और उसको ऐसा करें कि नीरव MODI जो दिखे हैं उसको लेकर SOCIAL MEDIA पर क्या रिएक्शंस है वो भी बताऊंगा आपको। और उसके बाद क्या मजबूत प्रधानमंत्री के फाइल चोरी हो जाती है, टाइपो एरर हो जाता है, क्या सेना प्रमुख हो, सीबीआई प्रमुख हो, सीएजी प्रमुख हो, सीबीसी प्रमुख हो, क्या ये सब दबाव में काम कर रहे हैं? ये बहुत ज़रूरी है। बाबरी मस्जिद को लेकर जिस तरह से लोग लिख रहे हैं कि भैया हम कोर्ट गए थे न्याय के लिए, आपको न्याय करना चाहिए, आप गांव के ठाकुर नहीं है कि पंचायत करने जुट रहे हैं। तो इस पर आपकी क्या राय है? नीरव MODI पर क्या राय है? और MODI जी से सवाल पूछना क्या राष्ट्रद्रोह है? और क्या सचमुच सेना का जिस तरह से बीजेपी इस्तेमाल कर रही है उससे क्या SC ST OBC minority के लोग क्या सोच रहे हैं? आप अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। NATIONAL DASTAK के फेसबुक पेज पर आइए, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। और क्या सवर्णों को टिकट नहीं देना चाहिए? तो ये तमाम मुद्दे हैं जिस पर आप अपनी बात रख सकते हैं। मैं एक एक करके लाइव लेने की कोशिश करूंगा। शाहनवाज राज हैं, पहले उनसे शुरू करते हैं और जरूर हम लोग अभी एक घंटा के करीब साथ रहेंगे, उसके बाद देखते हैं कि क्या रिस्पॉन्ड होता है लोगों का। और NATIONAL DASTAK पर हमने एक बड़ा खुलासा किया है कि किस तरह से 2019 चुनाव से पहले बीजेपी, जेएमएम, आरजेडी और देखिए तो ये तो दुबई से फिर से एक बार जुड़ गए। बताइए शाहनवाज भाई, आप तो वोट करने आएंगे नहीं, तो आप <laughs> बताइए आप आएंगे वोट करने बाहर?
नमस्कार भाई। नहीं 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 नहीं, वोट से पहले जरूर आएंगे हम, वोटिंग से पहले जरूर आ जाएंगे।
चलिए शुक्रिया। बताइए क्या लग रहा है कि मेरे दुबई के कुछ लोग हैं जो हिंदूबाजी करते हैं, वो तो खुश है MODI जी से, कह रहे हैं कि स्ट्राइक के बाद MODI जी की बल्ले बल्ले हैं।
अब तो वो बात जानते हैं, हम उसके बारे में ज्यादा कुछ नहीं कह सकते सर। एक चीज हम आपके माध्यम से और यानी कि पूरे लोगों को एक बात अपना पहुंचाना चाहता हूँ। अभी कुछ दिन पहले सीएजी का रिपोर्ट आया था कि जिसमें यानी ये चीजें बताई गई थी कि एनडीए जो भी यानी कि राफेल जो खरीदी है वो यूपीए से कम कीमत पे खरीदी है, और उसने रिपोर्ट कार्ड अपना यानी पेश भी किया था। फिर कुछ दिन के बाद सुप्रीम कोर्ट में ये चीजें सामने आएगी कि भाई यानी कि वो डॉक्यूमेंट ही पूरा चोरी हो गया। तो हमको ये समझ में नहीं आ रहा है कि फिर ये सीएजी ये रिपोर्ट कहां से लाके दे दिया ये इस तरीके का
अरे तो डॉक्यूमेंट उसके बाद चोरी हुई होगी, तो रिपोर्ट दाखिल होने।
डॉक्यूमेंट्स। नहीं नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं है, ये तो पहले से ही हमको लगता है कि ये सब सारी चीजें स्क्रिप्टेड है इस तरीके का। और देखिए दूसरी चीज ये है कि टीवी मीडिया पर किसी तरीके का इन सब बातों पर यानी कि मीडिया ट्रायल नहीं हो रही है, जबकि ये इन सब मुद्दों पर ये चीजें सवाल उठना चाहिए था कि ये सीएजी का रिपोर्ट ये कहां से आया, जब कोई फाइल है ही नहीं तो ये सीएजी रिपोर्ट देती कहां से है।
चलिए शुक्रिया, आप दुबई रहते हैं, कुछ भारत के लोगों से बात कर लेते हैं। शाहनवाज, शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए।
Thank you भाई, thank.
तो ये शाहनवाज थे और मैं लगातार कोशिश कर रहा हूं कि कुछ भारतीय लोग जुड़े वो कैसे सोच रहे हैं, देश भर के लोग हमारे साथ जुड़े, अपनी बात बताएं। क्या MODI जी से सवाल पूछना राष्ट्रद्रोह है और MODI जी पर क्यों किसी को भरोसा नहीं है? क्यों ऐसा हो गया कि MODI जी जब भी बोलते हैं सेना की बहादुरी की भी बात बोलते हैं तो लोग उन पर शक करते हैं? इसकी क्या वजह लग रही है आप लोग को? तो अपनी प्रतिक्रिया जरूर बताएं और हमारे साथ सीधे लाइव जुड़ सकते हैं। मैं एक बार फिर कह रहा हूं। और क्या यूपी में सवर्णों को टिकट नहीं देना चाहिए? तो दो तीन बड़े सवाल हैं जो आप कमेंट बॉक्स में भी लिख सकते हैं, अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं। नीरव MODI पर बड़ी खबर आई है, जिस तरह से नीरव MODI देखे गए हैं लंदन में और 60 करोड़ रुपए का उन्होंने घर खरीदा है, नई कंपनी शुरू की है। क्या ऐसा संभव है? किसी देश में ऐसा होता होगा कि कोई आदमी, हजारों आदमी पैसा लेके जो है वो चला जाए? मुझे नहीं लगता है कि नीरव के वीडियो के साथ CONGRESS ने लिखा MODI है तो मुमकिन है। सोचिए 23,000 करोड़ रुपए की लूट हुई थी और उसके बाद एक शख्स लंदन, ये सारी चीजें सभी संस्थाएं डर के कारण नहीं बल्कि ये सब एक ही नाव के सवार हैं। बिल्कुल इस देश का जो सवर्ण समाज है, चाहे वो सेना में हो, चाहे वो सीएजी हो, चाहे वो चुनाव आयोग में हो, सारे के सारे सवर्ण समाज के जो लोग हैं वो बीजेपी के साथ मजबूती से बने हुए हैं, क्योंकि उनको लगता है कि ये हिंदू राष्ट्र है, राम राज्य है, इसमें संविधान से उनको प्रॉब्लम है, जो SC ST OBC और माइनॉरिटी को अधिकार दिए गए हैं उससे प्रॉब्लम है। आर्मी चीफ का जिस तरह से बयान आया था, सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने खुद कहा था कि डेमोक्रेसी खतरे में है। तो क्या सवर्ण समाज संविधान से नफरत करते हैं? जिस तरह से संविधान जलाया गया था, तो क्या वो मनुस्मृति लाना चाहते हैं और इसलिए इस सरकार के साथ हैं? तो ये एक बड़ा सवाल है। अभी से नाटक शुरू हो गया। मुझे लगता है वो तमाम लोग हमारे साथ बिल्कुल टाइम वेस्ट ना करें जिनको नहीं पता है कि हम आपसे हमारे साथ क्या, वही लोग आए जो कहते हैं कि फेसबुक पेज पर हम लाइव कैसे आ सकते हैं। कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए, वहां से भी आप प्रतिक्रिया ले सकते हैं। धर्म प्रकाश जी जुड़ गए हैं, कहाँ से धर्म? अच्छा ये तो धर्म प्रकाश जी, बताइए क्या कहना चाह रहे हैं धर्म प्रकाश जी?
अभी लेटेस्ट खबर आई है कि निर्मला सीतारमन जी ने स्टेट ट्वीट किया है कि जो राफेल की फाइल है वो चोरी नहीं हुई है।
हाँ।
और उसके बाद में के के वेणुगोपाल जी ने ट्वीट किया कि जो विपक्ष है जिसने पिटीशन फाइल किया था उसने अलग फोटोकॉपी डॉक्यूमेंट जमा कर दिए थे, जिसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट में चोरी का बयान दिया था।
हम्म
तो इनको फोटोकॉपी में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में अंतर नहीं पता है।
हम्म हम्म
दूसरी खबर ये भी है कि नीरव MODI जी पैसा लेके भागे हैं और एक और सुशील कुमार जैन जी भी पैसा लेके भाग गए। आज ही खबर आई है, 846 करोड़ रुपए लेके पैसा भाग गए। तो सर ये आरक्षण का विरोध करते हैं, लेकिन लोगों को ये भी देखना पड़ेगा कि जो आरक्षण का विरोध कर रहे हैं साथ ही साथ, लेकिन ये जो देश का पैसा है वो लेके भाग रहे हैं, उनको एंटी नेशनल क्यों नहीं कहा जा रहा है?
हम्म
जो मुद्दे की बात है उसको अगर कोई मुद्दे की बात करे तो उसको एंटी नेशनल बोल दिया जाता है। अभी सर एक और बात आपने बोली थी कि उत्तर प्रदेश में सवर्ण समाज को सीट दे दी गई। हाँ, ये बात सही है, मैं आगरा से हूँ और आगरा की लोकसभा फतेहपुर सीकरी लोकसभा सीट ब्राह्मण समाज की महिलाएं उनको दी गई है और करीब 2 साल पिछली बार भी उनको दी गई थी। तो वहाँ यहाँ पे जो बहुजन समाज के नेता वो ये समझते हैं कि बहुजन समाज के जो नेता लोग हैं वो तो उन नेताओं को वोट दे देंगे, लेकिन अब वो ये गलत फहमी में जी रहे हैं क्योंकि बहुजन समाज के व्यक्ति अब जागरूक हो गया है, वो ये भी देख रहा है कि कैंडिडेट जो है वो किस समाज का और किस तरह की विचारधारा रखता है। ये बहुत ज्यादा जरूरी है सर।
चलिए तो बिहार, चलिए शुक्रिया। सोचिए जब सवर्ण CONGRESS को छोड़ रहा है, आज 3 गुजरात में जो सवर्ण है वो शामिल हो गया है बीजेपी में।
जी सर।
बिहार CONGRESS के प्रवक्ता शामिल हो गए जिनका नाम है शर्मा जी, विनोद शर्मा ने इस्तीफा दे दिया, वो बीजेपी शामिल हो गए। आपको क्या लगता है, डर सता रहा है कि चुनाव जीतने के बाद ये जितने सवर्ण को टिकट दिया जा रहा है सब बीजेपी में शामिल हो जाएंगे?
नहीं सर, बीजेपी में शामिल होना इस समय एक तरह से गंगा नदी जैसा हो गया है कि जो नेता CONGRESS में है, जब तक वो CONGRESS में तब तक बीजेपी की तरफ से उन पे आरोप लगाया जाएगा, लेकिन जैसे ही वो CONGRESS से बीजेपी,
अरे मेरा सवाल वो नहीं है भैया, मेरा सवाल ये है कि जब CONGRESS के सवर्ण नेता बीजेपी में जा रहे हैं तो सपा बसपा आरजेडी के सवर्ण जो जीत के आएंगे वो रहेंगे इनके साथ? वो तो चले जाएंगे। MODI जी को 40 सीट की अगर कमी हुई तो चले जाएंगे वो उनके साथ।
बिल्कुल बिल्कुल नहीं रहेंगे सर। सवर्ण अपनी जगह हर जगह बना लेता है जहां पे सत्ता होती है। हमेशा इस बात का जो लॉस होता है वो बहुजनों को झेलना पड़ता है।
आपकी क्या राय है, टिकट देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए?
बिल्कुल नहीं देनी चाहिए सर, बिल्कुल भी नहीं देनी चाहिए, क्योंकि मैं इसके लिए एक उदाहरण बता देता हूँ, माफ करना सर, मैं इसके लिए एक उदाहरण बता देता हूँ कि इस समय आगरा की जो राजनीति है वो बहुजन समाज की राजधानी कही जाती है उत्तर प्रदेश में, लेकिन फिर भी आगरा में सवर्ण समाज के लोगों को टिकट दी जा रही है।
अरे चलिए शुक्रिया। हाँ हाँ,
क्या कोई बहुजन समाज का कोई व्यक्ति, इतने सारे लोग हैं, क्या कोई एक भी नहीं मिला इन पार्टियों को? और ये CONGRESS के साथ गठबंधन करने की सोच रहे हैं। इनकी ये गलत फहमी है कि ये CONGRESS के साथ गठबंधन करके इनको CONGRESS के वोट बैंक का फायदा हो जाएगा, इनको सिर्फ और सिर्फ घाटा होने वाला है। ये इनका गलत कदम होगा। बहन जी का और AKHILESH YADAV जी का गठबंधन ठीक है, लेकिन CONGRESS के साथ गठबंधन होना इनके लिए घाटे का सौदा होगा।
CONGRESS के साथ गठबंधन होना इनके लिए घाटे का सौदा होगा, ये बड़ी खबर।
जी सर।
और सवर्णों को टिकट देना भी घाटे का सौदा होगा। तो क्या वजह है कि बहुजन, देखिए बीजेपी के जो लोग हैं वो जो सवर्ण लोग हैं वो CONGRESS छोड़ देते हैं। तो शुक्रिया धर्म प्रकाश हैं हमारे साथ जुड़े थे।
और भी कुछ लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ कि बसेन लोग क्या कहते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और गौरव कुमार हैं, तमाम क्या MODI से सवाल पूछना राष्ट्रद्रोह है, इन तमाम मुद्दों पर हम आपकी प्रतिक्रिया जान रहे हैं। सोचिए, जो सवर्ण CONGRESS छोड़ के बीजेपी में जा रहा है वो क्या सपा, बसपा और आरजेडी को नहीं छोड़ेगा जब जरूरत पड़ेगी? तो ये एक बड़ा सवाल है कि सड़कों पर लड़े SC ST OBC minority के लोग और ये लोग सवर्णों को टिकट दे रहे हैं, उसके पीछे क्या वजह है? एक बड़ी कॉन्स्पिरेसी का भी हम खुलासा कर रहे हैं आज, आपको पता चलेगा। तो सवर्णों को टिकट मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, इस पर आप अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं हमारे साथ, अपनी आप कमेंट भी कर सकते हैं। और ये बहुत वाजिब सवाल है कि आखिर सवर्ण को टिकट क्यों दिया जा रहा है, क्योंकि सवर्णों जो सवर्ण नेता है उनके साथ रहा। अभी देखिए, जब अंबेडकर साहब को राज्यसभा में भेजना था जो यूपी के थे, तो राजा भैया समेत तमाम लोगों ने क्रॉस वोटिंग की, अग्रवाल साहब, भाटिया, ये सब बीजेपी में आराम से चले जाते हैं। तो क्या सपा, बसपा और आरजेडी के टिकट पर जीते हुए सवर्ण बहुजनों का मुद्दा उठाएंगे? क्या आरक्षण से वो सरोकार रखते हैं? तो ये बड़ा सवाल है। और क्या हमारे नेता अब भी, जब दो दो भारत बंद हो गया, SC ST OBC minority के लोग इतने एकजुट हो रहे हैं, तो भी क्या SC ST OBC Akhilesh ji, Mayawati ji, Tejashwi Yadav नहीं समझ पा रहे हैं? ऐसी क्या मजबूरी है कि सड़क पर जो लोग लड़ाई लड़ रहे हैं उनको टिकट न दे के सवर्णों को टिकट दिया जा रहा है? इस पर आपकी क्या राय है? अभी बीएसपी और सपा का कोई फाइनल टिकट नहीं आया है, लेकिन इस तरह से लोग सवाल पूछ रहे हैं। जब फाइनल उनका नंबर आ जाएगा तो मैं ज़रूर उस पर बात करूंगा कि सवर्ण समाज कैसे सोच रहा है, बहुजन समाज कैसे सोच रहा है। तो ये देखिए, बहुत लोग ना मज़े ले रहे हैं ऐड करके, वो आ नहीं रहे हैं, तो उनको अब तेज़ी से हटाना पड़ेगा। अमित रंजन है, उनको जोड़ लेके देखते हैं। तो इंटरनेट में आइए, और मैं फिर कह रहा हूँ कि SOCIAL MEDIA ही BAHUJAN MEDIA है। और जिस तरह से MODI अमित शाह को लेकर, MODI जी जिस तरह से सेना का इस्तेमाल कर रहे हैं चुनाव प्रचार में, क्या उसको काउंटर करेंगे? क्या MODI से सवाल पूछना सेना से सवाल पूछना है? क्या MODI जी से सबूत मांगना राष्ट्रद्रोह है? क्या इस देश के प्रधानमंत्री से सवाल पूछना राष्ट्रद्रोह है? तो ये बहुत जरूरी है। नीरव, क्या एक मजबूत प्रधानमंत्री के होते हुए आदमी लंदन में बैठ के ऐश करे 43,000 करोड़, 44,000 करोड़, अरबों खरबों का रुपया लेके, तो ये कैसे मजबूत प्रधानमंत्री है जिनके राज्य में दर्जनों लोग पैसा लेके बैंक का विदेश भाग गए? क्या किसान भाग सकता है, मजदूर भाग सकता है? क्या सरकार इसमें मददगार है? ये बड़ा सवाल है। तो आपको ये सब देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, और ये भी आपको तय करना पड़ेगा कि क्या इस देश में डेमोक्रेसी लगभग खत्म हो गई है। रामनरेश सिंह लिख रहे हैं सवर्णों को टिकट नहीं देना चाहिए, जय मूल निवासी, और तमाम लोग डिक्लाइन हो रहे हैं। तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि कुछ लोगों से जुड़ूं और बाकी लोगों से भी जुड़ने की कोशिश कर रहा हूं कि आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है।
मेरा ये मानना है कि जो भी सवर्ण नेता है हमारे बहुजन लोगों को उनका विरोध करना चाहिए। तो एक बड़ा खुलासा मैंने किया है कि सवर्ण जो है वो सपा बसपा से टिकट लेके चुनाव जीतेंगे, उसके बाद वो क्या करेंगे उनकी राह के मनोज मंजी भाई सोलंकी। अच्छा, कुछ लोगों को जिनको पता है वो लगातार जुड़ जा रहे हैं, क्या कहना है सोलंकी साहब, बताइए।
सर जी मेरा ये कहना है, पार्टी जिसे चाहे उसके टिकट देवे, क्या बहुजन समाज अपना नेता चुन नहीं पाते क्या? यही हमारे में सबसे बड़ी कमजोरी है कि हम पार्टी के पीछे जाते, मैंने कमिट किया, अगर पार्टी के पीछे जाते हैं तो CONGRESS पार्टी पे लोग विश्वास करते हैं, CONGRESS पार्टी पे हमारे समाज कब्जा क्यों नहीं कर पाते?
आपको नहीं, CONGRESS पार्टी एक बात बताइए, दलित को भी तो टिकट देती है बीजेपी, लेकिन वो दलित तो पार्टी नहीं बदलते। आपको डर है कि जो सवर्ण है वो पार्टी बदल लेंगे दलित बहुजन सपा बसपा आरजेडी के?
सर जी आपकी बात मैं मानता हूँ, लेकिन मैंने जो कहा कि अगर देश की जनता CONGRESS पार्टी पे विश्वास करती तो हमारे नेता बहुत सारे बैठे CONGRESS पार्टी पर ही कब्जा क्यों नहीं कर पाते?
अरे CONGRESS जिसकी पार्टी है उसके घर चलाएगा ना, आप कैसे कब्जा कर लोगे? वो नेहरू परिवार की पार्टी है, आपकी पार्टी है।
नेहरू परिवार की पार्टी ने पार्टी हमने बनाया है देश आजाद होने से पहले से।
आपके कितने, आप दलित को, अरे सुनो भाई, दलित को CONGRESS के दलित, CONGRESS में दलित कितने जनरल सीट पर टिकट देती है दलितों को या आदिवासियों को, कैसे कब्जा कर लोगे?
जी
चलिए, मेरे सवाल के, ये इनका अपना नया सवाल है, उनका सवाल उनके जगह पर है और मैं और कुछ लोगों को जोड़ने की कोशिश कर रहा हूँ।
यही तो हमारी।
जिनकी पार्टी है, पार्टी तो उन्हीं की रहेगी। लालू यादव के OBC party, SC party, Akhilesh Yadav की पार्टी, MAYAWAYI की पार्टी, लेकिन सवाल है कि जो उनके कोर वोटर हैं, क्या उनको निराश करना चाहिए? उनको जिस तरह से सवर्ण, सारे सवर्ण जो हैं वो बीजेपी को वोट करते हैं, लेकिन बीजेपी सिर्फ रिजर्व सीट पर दलितों और आदिवासियों को टिकट देती है, जनरल पर नहीं देती है। ऐसे में जो बहुजन पार्टियां हैं, सपा है, बसपा है, आरजेडी है, वो जनरलों को क्यों टिकट देती है, इस पर लोग सवाल हम पूछ रहे हैं। और क्या जो जनरल से जीत के आएंगे वो पार्टी के साथ बने रहेंगे, ये भी सवाल मैं जानने की कोशिश कर रहा हूँ। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट लेके जरूर दिखाइए। शंभू सर, मेरठ ब्राह्मण पुलिस वाले 250 घरों को जला दी है। मेरठ में 250 घरों को जला दिया गया है जो दलित मुसलमानों का घर था, झुग्गियां थी। तो ये देखिए सब डिक्लाइन हो रहे हैं। इन लोगों को शायद बहुत लोगों को जानकारी नहीं है फेसबुक पर कैसे आते हैं, और वो बस चले आते हैं, लेकिन उनसे कोशिश है कि चलिए टेक्निकल गड़बड़ी हो, लेकिन बहुत आसान है। मैं आप मुझे रिक्वेस्ट भेज रहे हैं, मैं आपको रिक्वेस्ट भेज रहा हूँ, आप उससे सीधे जुड़ सकते हैं। लेकिन जिस तरह से CONGRESS में भी सवर्ण जो है, CONGRESS के बिहार के प्रवक्ता ने पार्टी बदल ली है, सोचिए कि गुजरात के 3 विधायक पाला बदल के बीजेपी के खाते में चले गए हैं कांग्रेसी। ऐसे में क्या सवर्ण जो आरजेडी से, सपा से, बसपा से जीत के आएंगे, वो क्या पार्टी के साथ बने रहेंगे? जरूरत पड़ेगी तो वो क्या बीजेपी में शामिल नहीं होंगे? ये सवाल है। और आखिर बहुजन समाज के वोटों पर सवर्णों को टिकट क्यों? क्या इस देश में सवर्ण सपा, बसपा, आरजेडी को वोट करता है? इस पर आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है, ये जरूर बताएं। एजाज अहमद लिखते हैं, शंभू जी मेरठ में 250 मुसलमानों के घरों को ब्राह्मण पुलिस वाले जलाए दिए। तो ये देखिए जला दिए हैं और डिक्लाइन हो रहा है। और मुझे नहीं पता लोग कैसे कर रहे हैं और जुड़ने की कोशिश नहीं कर रहे हैं क्या, या जानबूझकर नहीं जुड़ने दिया जा रहा है लोगों को। तो मैं बार बार कह रहा हूं कि किस तरह से बहुजन समाज के जो लोग हैं वो सवाल पूछ रहे हैं कि क्या टिकट देना चाहिए सवर्णों को, नहीं देना चाहिए, वोट बहुजन का, नेता सवर्ण क्यों, क्या है इसके पीछे पूरी साजिश, ये आपको NATIONAL DASTAK पर थोड़ी ही देर में पता चल जाएगा। आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं और आप बता सकते हैं कि क्या हमारे नेता अब भी राजनीति नहीं समझ रहे हैं और जो सवर्ण CONGRESS को छोड़ सकता है, बीजेपी में शामिल हो जाता है, क्या वो सपा बसपा को नहीं छोड़ेगा? अभी ताजा ताजा उदाहरण है, जितने सवर्ण होते हैं वो मौका देखते ही बीजेपी CONGRESS में चले जाते हैं। तो सुधीर कुमार लिखते हैं टिकट सवर्णों को कम देना चाहिए। मैंने आपको रिक्वेस्ट सेंड किया है। मोहम्मद शहबाज, कांतिलाल मानकर, जय भीम। तो बहुत सारे लोग की अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं हैं। पिछड़ों को ज्यादा देना चाहिए, बिल्कुल। लोग अपनी अपनी, आपकी क्या राय है, आप अपनी राय दे सकते हैं और आपकी राय जानने की मैं कोशिश कर रहा हूं कि बहुजन समाज कैसे सोच रहा है। तो इस वीडियो के नीचे अपनी प्रतिक्रिया दे सकते हैं कि क्या वोट सवर्णों का और नेता वोट SC ST OBC का और राज जो है सवर्णों का, वो क्या चल पाएगा? तो ये एक बड़ा सवाल है जो मैं आपसे जानने।
NATIONAL DASTAK को देखने वालों से अपील है कि वह NATIONAL DASTAK के सपोर्टर फॉर्म को भरें ताकि हम सीधे आपसे जुड़ सकें।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।